सलुम्बर 56 सेत्र की सबसे बड़ी दो दिवसिय कबड़ी लिग टूनामेंट हुई संपन वर्ड कबड़ी डे पर प्रताफ संस्तान 54 में सुबारम हुई दो दिवसिय प्रताफ कबड़ी लिग 56 सिजन रात्री को करीब एक बज़े संपन हुई इस टूनामेंट में कुल आट टीमों ने भाग लिया तथा आट टीमों के अलग-अलग कप्तानों ने 120 खिलाड़ों में से 6 खिलाड़ों को अपने अपने टीमों में सामिल किया सलुंबर के 54 सेत्र में यह परली कबड़ी प्रती योगीता थी जो साम से रात तक खेली गई कबड़ी प्रती योगीता में उद्गाटन वा समापन कारिकर में अत्यक्सा प्रकाच चंशर्मा वा विस्षिश्ट रती थी कमल सिंग सक्तावत रे पूरा टूर्णामेंट की व्यास्ता वा रूप्रिकाव को नरेश रेबारी के द्वारत देखा गया प्रती योगीता में खिलाडियों के लिए दो दिन के लिए भोजन की व्यास्ता जे नाराण मिरा नठारा जगदिस पटेल ने की फाइनल मुकबला प्रताप संस्तान चावंड जिसके मालिक प्रकाश सर्मा थे वो जे मात दराल जिसके मालिक जे नाराण मिरा नरेश रेबारी सिपूर थे दोनों टीमों के बीच खेला गया फाइनल मुकाबला काफी रोमान चक रहा जिसे प्रताप संस्तान चावंड एक अंक से विजेता हुई प्रतियों किता में एक टीम में 12 खिलेडों ने भाग लिया दोनों टीमों ट्रोफी देकर सम्मानित किया गया